विदिशा जिले के पठारी गांव में नशा मुक्ति साप्ताहिक अभियान के तहत नशा मुक्ति एवं जागरूकता को लेकर एक बैठक का आयोजन किया गया। यह बैठक गांव के पंचायत भवन में संपन्न हुई। बैठक के दौरान चलाए जा रहे नशा मुक्ति अभियान के संबंध में आम जनों को जागरूक किया गया तथा नशा से दूर रहने की सलाह भी दी गई। भोपाल क्राइम ब्रांच के 3 पुरुष और एक महिला को लगभग 25 किलो गांजा के साथ गिरफ्तार किया गया है। गांजा की कीमत पूरे 5 लाख रुपए बताई जा रही है। बता दें कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि सेंट्रल लाइब्रेरी ग्राउंड में एक महिला और 3 पुरुष खड़े हैं, जिनके पास एक पोटली और एक बैग है, इसमें गांजा हो सकता है। सूचना मिलते ही वरिष्ठ अधिकारियों ने त्वरित कार्रवाई करते हुए एक टीम का गठन किया और उसे टीम ने आरोपी को धर दबोचा। नीट मामले में सीबीआई लगातार जांच कर रही है। इस जांच के दौरान सीबीआई लगातार छापेमारी भी कर रही है। इस दौरान सीबीआई ने पटना से मनीष प्रकाश और आशुतोष को गिरफ्तार किया है। बता दें कि मनीष प्रकाश छात्रों को अपनी गाड़ी में ले जाने और लाने का काम किया करता था, जबकि आशुतोष छात्रों को अपने घर में ठहराया करता था। बता दें कि नीट मामले में यह सीबीआई की पहली गिरफ्तारी है। अफगानिस्तान की टीम ने बांग्लादेश के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन कर उसे करारी हार दी है और अपनी जगह सेमीफाइनल में पक्की कर ली है। अफगानिस्तान के इस जीत के बाद अफगानिस्तान में जमकर जश्न मनाया गया। साथ ही पूरे देश के दिग्गजों ने अफगानिस्तान को बधाई और शुभकामनाएं दी। मध्य प्रदेश में लोक सेवा आयोग ने राज्य सेवा परीक्षा यानी MPPCS premium 2024 के उत्तर की जानकारी दी है। इस परीक्षा का रिजल्ट आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट mpps.mp.nic.in पर जाकर डाउनलोड किया जा सकता है। परीक्षा का आयोजन 23 जून को किया गया था। ICC T20 विश्व कप का पहला सेमीफाइनल साउथ अफ्रीका और अफगानिस्तान के बीच में हुआ, जिसमें साउथ अफ्रीका ने अफगानिस्तान को कांटे की टक्कर देते हुए करारी हार दी। बता दें कि अफगानिस्तान के कप्तान राशिद खान ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। साउथ अफ्रीका की घातक प्रदर्शन के सामने अफगानिस्तान की पूरी टीम ने महज 56 रनों में ही घुटने टेक दिया। पिंक सिटी जयपुर में एक युवक ने विदेशी महिला पर्यटक को अपशब्द बोलते हुए वीडियो बनाया है और इंस्टाग्राम पर अपलोड कर दिया। इस घटना की जानकारी जैसे ही पुलिस को मिली, पुलिस ने युवक के खिलाफ केस दर्ज कर लिया और फिलहाल उसकी तलाश की जा रही है। घटना के संबंध में बता दें कि जयपुर के आमेर किले में कुछ विदेशी महिलाएं घूमने आई हुई थी। इस दौरान एक युवक महिलाओं के साथ अपमानजनक बातें करते हुए नजर आया। सीतामढ़ी जिले से एक मामला सामने आया, जिसमें कुछ देर बारिश और उस बारिश में युवा और युवती रील बनाने में जुट गए। इस दौरान सीतामढ़ी जिले के बेला थाना क्षेत्र के सिरसिया गांव निवासी मुखिया राघवेंद्र भगत उर्फ कमल भगत की बेटी सानिया कुमारी अपने पड़ोसी देवनारायण भगत के घर पर बारिश में घूम रही थी। वह बारिश में झूम झूम कर बारिश का आनंद ले रही थी और वहीं उसकी सहेली फोन में वीडियो बना रही थी। इस क्रम में अचानक वज्रपात हुआ और सोनिया से कुछ दूरी पर ठनका गिरा।
झारखंड के मुख्यमंत्री ChampaiSoren ने राज्य के युवाओं के लिए एक बड़ी घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में अगले 3 महीने में 40,000 युवाओं के हाथ में सरकारी नौकरी होगी। बता दें कि इसके लिए संबंधित आयोग को नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश दे दिया गया है। साथ ही निजी क्षेत्र की कंपनियों में स्थानीय युवाओं को नौकरी दिलाने के लिए अभियान चलाया जाएगा। धनबाद के निरसा चिरकुंडा थाना क्षेत्र के कुमार धोबी कोलियरी में एक महिला द्वारा एक बच्चे को चुरा कर ले जाते स्थानीय लोगों ने रंगे हाथ पकड़ लिया। स्थानीय लोगों ने महिला को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। बता दें कि महिला छोटे लाल भुइया के 2 वर्ष से नाती के गोद में उठा ले जा रही थी, तभी कोरियारी क्षेत्र की महिलाओं ने उस महिला को देख लिया। देश के दिग्गज टेलीकॉम अपने reliancejio के प्रीपेड टैरिफ प्लान की कीमतें बढ़ाने का ऐलान किया है। जियो के बढ़े हुए टैरिफ प्लान 3 जुलाई से शुरू होगी। कंपनी का बेस प्लान जो पहले 155 रुपये का था, जो बढ़कर 189 रुपये का हो जाएगा। reliancejio ने 17 प्रीपेड और 2 पोस्ट पेड प्लान की कीमतें बढ़ाई है। राष्ट्रीय जनता दल के विधायक भाई वीरेंद्र ने बिहार के सीएम NitishKumar को लेकर बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा कि NitishKumar जल्द ही बीजेपी को झटका दे सकते हैं। ShashiTharoor के शपथ लेने के दौरान संसद के अंदर फिर से हंगामा होता दिखा। शपथ में संविधान के नारे पर आपत्ति जताने पर ओम बिरला के खिलाफ कांग्रेस सांसदों ने विरोध जताया। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने कांग्रेस सांसद दीपेंद्र हुड्डा को फटकार लगाता हुआ कहा कि किस चीज पर आपत्ति होनी चाहिए और किस पर नहीं, ये आप न समझाएं। निजी स्कूलों की मनमानियों के खिलाफ मध्य प्रदेश की डॉक्टर मोहन यादव सरकार पूरी तरह से एक्शन में। भोपाल ग्वालियर के बाद अब नजदीकी जिले सीहोर में कार्रवाई की है। बढ़ी हुई फीस के विरोध में एक स्कूल पर जिला कलेक्टर द्वारा 2 लाख रुपए जुर्माना लगाया था। जुर्माना की राशि जमा नहीं करने पर निजी स्कूल के 15 कंप्यूटर जब्त किए गए हैं। KanganaRanaut अब हिमाचल प्रदेश के मंडी से चुनाव जीतने के बाद सांसद बन चुकी हैं। KanganaRanaut लगातार सुर्खियों में बनी हुई हैं। बीते दिन जब सभी सांसद लोकसभा पहुंचे तो KanganaRanaut भी वहां पहुंची। इस दौरान उनकी लोकसभा की सीढ़ियों पर उनकी मुलाकात केंद्रीय मंत्री ChiragPaswan से हुई। दोनों की गर्मजोशी से हुई मुलाकात के बाद सारे कैमरे उन पर फोकस हो गए। अब दोनों की फोटोज वायरल हो रही है।